हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल कैसो आप सब लोग आई होप के अच्छे होंगे मैं भी बहुत अच्छी हूँ आज मैं आपको यह सबजियां इसलिए दिखा ली हूँ मैं मार्केट गई थी तो फिर वहाँ पे मैंने बहुत सारी सबजियां देखी और आप लोग के स साथ भी शेयर करना चाहा तो सोच है कि आप लोग को क्या शेयर करूं और किस चीज के मतलब एक कोई मतलब एक चीज जिसके बारे में मैं आपको तरीके से और पूरे अच्छे से बता सोकूं तो मेरे दिमाग में आज एक सबजी नी वह एक फॉल है उसके बारे में आपको बताने का आया यहाँ पर मैंने देखा केला और मैंने सूचा कि आज केले के बारे मैं आपको बताती हुँ उसकी इंपोटेंसि बताती हूँ और कैसे कैसे वो होता है सब कुछ आप लोग के साथ सब zahe separate तो हमारे हिंदु धर्मर में जो केला और केले का पेड़ उसके पत्ते होते हुसमें खाना खाया जाता है जब और यह पित्र पक्ष लगते हैं तो उसमें अपने पित्रों को खाना भी परोசा जाते हैं क्योंकि वह बहुत जादा सूब माना जाता है माना जाता है जो ग्रहों में व्रेश्वती देव है उनको भी प्रिया लगता है ये केले का पेड़ और खाना उनको इसी में चड़ाया जाता है केले पे जो फल लगने का तरीका है केले के पेड़ पे केले कैसे लगते हैं आप लोग देख सकते हो बहुत जादा उचाई पे और ये ऐसा पेड़े जिसमें कोई न चड़ सकता है न उतर सकता है मतलब अगर कोई चलने की कोशिश करे तो ये सिद्धे तूट जाएगा इतना हलका और इतना ऐसा ये पौदा ये पेड़ होता है बड़ा सा पेड़ पे और उपर थोड़ा बहुत एक जुंड पे और बहुत सारे केले लगते हैं 100,500,200 जितने भी लगेंगे और एक ही जगों में लगते हैं केला एक ऐसा फल है जो कि मतलब 12 मास हमें पाया जाता है खान लेकिन जो अपना नेचुरल तरीके से है तो इसमें केला एक ऐसा फल है जो कि नेचुरल है 12 मासी फल हमारे सरीर को भी बहुत ज़्यादा बेनिफिट देता है कहा जाता है अगर कोई कमजोर है तो उसको सला दी जाती है कि रोज सुब और श्याम दोदो केले खाओ और दू घुले में कोई भी फैट नहीं होता है और विटामिन भरपूर मात्रा में विटामिन शीक्स विटामिन bu ए बहुत सारे विटामिन इसमें पाए जाते हैं और कार्वो हाइड्रेट भी इसमें पर्चूर मातरा में रहता है ताकि हमारे सेयद को हर एक चीज केले के माज़ें